सब्सक्राइब चमकादर ने जवाब दिया मेरे पास कोई दोस्त नहीं ही। शोहा ने मुसकरा कर कहा लेकिन हम दोनुं की दोस्ती की वज़ह से हम अकेले नहीं होंगे। आओ मिलकर दोस्त बने और मिलकर खुशियों मने। चमकादर ने उस पर वोर किया और फिर मनमान गई। दोनुं ने एक दूसरे के साथ वक्त गुजारना शुरू किया और कुछ वक्त के बाद दोनुं की दोस्ती और मजबूत हो गई। दोनुं ने मिलकर जिंगल में कई जानवरों की मदद की। वो दोनुं अकठे खेलते, मजब करते और एक दूसरे के दुख्मू और खुशियों का हिस्सा बनते थे। आहिस्ता आहिस्ता बहुत से और जानवर भी उनके साथ शामिल होने लगे। तो उस तरह उन दिनों की तनहाई दूर हो गई और वो भी जिंगल के दूसरे जानवरों की तरह हंसी खुशी जिंदगी बसिर करने लगे। ये कहानी हमें ये सखाती है कि दोस्ती की ताकत बहुत ज्यादा होती है और अगर आप तनहा ही तो आपको जरूर अच्छे।